चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि हम एक Flutter का project using VS Code कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि मैं लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ, आपको एक्सटेंशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे Flutter सर्च करना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको Flutter की प्लगइन को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप प्लगइन को इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे आप व्यू पे क्लिक करेंगे, कमांड पैलेट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप Flutter जैसी टाइप करते हैं, देन यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आएगा, आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा आपको एप्लीकेशन बनानी है, मॉड्यूल बनाना है, पैकेज बनाना है या प्लगइन। तो हमें अभी एप्लीकेशन बनानी है तो हम एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद मेरे को एक प्रोजेक्ट के लिए एक फ़ोल्डर सेलेक्ट करना है। तो सपोज़ यहाँ पे मेरे पास अभी ये एक प्रोजेक्ट बनाने के लिए मैं फ़ोल्डर यहाँ पे बना देता हूँ, न्यू फोल्डर बना देता हूँ एक अभी। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया Flutter न्यू प्रोजेक्ट नाम से मैंने फोल्डर बना दिया। इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट कर लिया मैंने। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे select folder to create a project. अब ये आपसे यहाँ पे पूछ रहा है प्रोजेक्ट का नेम। तो सपोज़ मेरे को प्रोजेक्ट का नेम अभी मैंने Flutter एप्लीकेशन अंडरस्कोर वन ही रहने देता हूँ और मैं इसको एंटर कर देता हूँ। तो एंटर करते ही क्या होता है कि यहाँ पे आप लेफ्ट हैंड साइड पे देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे फोल्डर आपके बन जाते हैं। तो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे ये देखिए डी ड्राइव में जाएंगे और मेरा App Development के अंदर मेरा फोल्डर था, फोल्डर के अंदर project Flutter, then Flutter new project, तो Flutter एप्लीकेशन वन ये मेरे प्रोजेक्ट का नाम था। यहाँ पे देखिए कितने सारे फोल्डर बन गए हैं। सिमिलरली यहाँ पे देखेंगे आपको ये बहुत सारे फोल्डर बन जाते हैं। यहाँ पे मेन डॉट Dart फाइल है। तो इसको रन करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि आप यहाँ से रन से करके रन विदाउट डिबगिंग कर सकते हैं, इस तरीके से आपका रन हो जाएगा प्रोजेक्ट। दूसरा तरीका ये है जो मैंने आपको अभी लास्ट वीडियो में बताया है कि आप यहाँ पे टर्मिनल पे जाइए और टर्मिनल पे जाने के बाद यहाँ पे आप कमांड के थ्रू, तो कमांड क्या थी मेरी Flutter रन, तो Flutter रन के थ्रू भी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। या तो आप यहाँ पे डायरेक्टली Flutter रन लिख दीजिए या फिर यहाँ से रन कर लीजिए। तो यहाँ से मैं रन कर देता हूँ एक बार, रन विदाउट डिबगिंग। तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो उसके बाद अगर सपोज़ किसी कारणवश अगर आपकी यहाँ पे अगर यहाँ से VS Code से आप नहीं रन कर पा रहे हैं, देन उसके अलावा एक ऑप्शन और होता है कि आप यहाँ तो इस टर्मिनल के अंदर ही कमांड लिख दीजिए Flutter रन, या फिर आप इस प्रोजेक्ट पे जाने के बाद यहाँ से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर सकते हैं।
और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपका फोल्डर है, देन यहाँ पर भी आप अगर Flutter रन टाइप करके एंटर करते हैं तो यहाँ से भी आपका प्रोजेक्ट रन हो जाता है। तो अभी फ़िलहाल मैंने VS Code से रन किया है, तो हम VS Code में देख लेते हैं अभी यहाँ पे क्या स्टेटस है प्रोजेक्ट का। तो अभी प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट मेरा चल ही रहा है यहाँ पे। तो जब तक ये प्रोजेक्ट चलता है तब तक मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ये प्रोजेक्ट किस तरीके से चलेगा। जब ये ओपन हो जाएगा, सब कुछ आपका ठीक हो जाएगा, देन आपको इस तरीके से प्रोजेक्ट ये शो होगा। तो इसमें आपका यहाँ पे ऊपर एड्रेस होता है, इसे लोकल होस्ट बोलते हैं, क्योंकि ये ऐप अभी आपके लोकल बेसिकली आपकी मशीन पे चल रही है। और यहाँ पे एक पोर्ट नंबर होता है। तो जब भी कोई आपकी एप्लीकेशन रन होती है ब्राउज़र के अंदर तो उसको एक यूआरएल की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये यूआरएल आपका लोकल होस्ट और पोर्ट नंबर। देन उसके बाद यहाँ पे ये एक मटेरियल ऐप डिज़ाइन ऐप है, इसलिए यहाँ पे आपको एक ये ऐप बार दिख रही है। इसके अंदर आपका एक कुछ यहाँ पे इसका टाइटल है Flutter demo home page, then नीचे एक काउंटर है। तो इनिशियली काउंटर जीरो आता है, जैसे ही हम प्लस बटन को प्रेस करते हैं ये काउंटर मेरा बढ़ता जाता है। और यहाँ पे ये आपके पेज का टाइटल है। तो आप जब यहाँ पे जाके देखते हैं तो देखिए यहाँ पे मेन, ये मेरा मेन फंक्शन है, यहाँ से मेरी रन ऐप है। तो ये आपका इनिशियली ये कोड होना ज़रूरी है, यही आपकी ऐप को रन करता है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ बिल्ड फंक्शन है, और ये बिल्ड फंक्शन आपका ये बेसिकली ये माई ऐप जो मैंने यहाँ पे अपनी class बनाई है, और ये जो मेरी माई ऐप की class है ये एक्सटेंड करती है स्टेटस विजिट को। तो अभी डिटेल में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको ये सब चीज़ें क्या हैं। बस आप ये समझ लीजिए कि अभी आपका बिल्ड फंक्शन सबसे पहले रन होगा। जैसे ही बिल्ड फंक्शन रन होगा तो इससे होता क्या है, आपका मटेरियल ऐप या आपको मटेरियल ऐप का एक ऑब्जेक्ट बना के दे देगा, और उसके अंदर कुछ टाइटल सेट है, कुछ थीम सेट है। तो थीम में आपने देखा ब्लू कलर सेट है, आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। और इसके अलावा इसका होम पेज का एक टाइटल है। तो ये कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं। जब आपकी ऐप रन हो जाती है तो देखिए अब मेरी ऐप रन हो गई है यहाँ पे। तो इस तरीके का मेरे को पेज दिखेगा, इसको मैं चेंज करता हूँ। ये देखिए ये इस तरीके से काउंटर बढ़ता जाता है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ये बेसिक चीज़ें कि इस ऐप के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। Thank you very much.